Imamul haque और बाबर आजम की शानदार बल्लेबाजी के बाद आया शाहीन शाह अफरीदी और नसीम शाह का कहर, जिससे कांपा न्यूजीलैंड की टीम। पाकिस्तान टीम ने न्यूजीलैंड टीम को तीसरे वनडे मैच में 24 रन से हराकर सीरीज तो अपने नाम कर लिया, साथ ही इसके जीत के बाद न्यूजीलैंड टीम के ऊपर क्लीन स्वीप का खतरा भी मंडराने लगा। तो दोस्तों चलिए बताते इस मैच का पूरा हाईलाइट वीडियो। दोस्तों पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच पांच मैचों का वनडे श्रृंखला का तीसरा one day match national cricket stadium Karachi में खेला गया। इस मैच में न्यूजीलैंड टीम के कप्तान टॉम लेथम ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला किया और पहले बल्लेबाजी करने के लिए उतरी पाकिस्तान टीम की शुरुआत बेहद ही शानदार रही और पाकिस्तान टीम ने 50 ओवर में छह विकेट के नुकसान पर दो सौ सतासी रनों का लक्ष्य खड़ा किया। पाकिस्तान टीम की ओर से इस मैच में इमामुल हक ने 107 गेंदों में सात चौके और एक छक्के के साथ नब्बे रन की बेहतरीन पारी खेली। वहीं कप्तान बाबर आजम ने बासठ गेंदों में तीन चौके और एक छक्के के साथ चौवन रन की शानदार पारी खेली। वहीं न्यूजीलैंड टीम की तरफ से इस मैच में मैट हेनरी ने 10 ओवर में चौवन रन देकर तीन विकेट हासिल किए, जबकि एडम मिल्ने ने 10 ओवर में छप्पन रन देकर दो विकेट हासिल किए। लक्ष्य का पीछा करने उतरी न्यूजीलैंड टीम की शुरुआत ही बेहद ही शानदार रही, लेकिन मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाजों ने न्यूजीलैंड टीम को साथ नहीं दिया। न्यूजीलैंड टीम को इस मैच में 26 रनों से हार का सामना करना पड़ गया। न्यूजीलैंड की टीम इस मैच में उनचास दशमलव एक ओवर में दो सौ इकसठ रन बनाकर ऑल आउट हो जाती है। इस मैच में न्यूजीलैंड टीम की तरफ से टॉम ब्लंडल ने अठहत्तर गेंदों में सात चौके के साथ पैंसठ रन की शानदार पारी खेली। वहीं एम कोची ने पैंतालीस गेंदों में छः चौके और दो छक्के के साथ चौंसठ रन की शानदार पारी खेली। वहीं पाकिस्तान टीम की तौर से इस मैच में सबसे ज़्यादा विकेट नसीम शाह ने आठ दशमलव एक ओवर में बयालीस रन देकर दो विकेट हासिल किए, जबकि शाहीन शाह अफरीदी ने नौ ओवर में तिरपन रन देकर दो विकेट हासिल किए। दोस्तों पाकिस्तान टीम जीत के साथ ही सीरीज तो अपने नाम कर लिए, साथ ही न्यूजीलैंड टीम के ऊपर क्लीन स्वीप का खतरा भी मंडराने लगा। दोस्तों आप भी चाहते हैं कि पाकिस्तान टीम चौथा टी वनडे मैच जीते तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अगर दोस्तों इस चैनल पर आप नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दे। Thank you so much.